Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak और मैं आपका स्वागत करता हूँ इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के ऊपर। अनअकैडमी का टॉप एजुकेटर आपके साथ लेके आया हूँ एनसीईआरटी की सीरीज को, जहाँ पे हम लोग पिछले क्लास के अंदर डिस्कस कर रहे थे द राइज ऑफ Buddhism और मैं आपको बता रहा था बुद्धिस्ट architecture के बारे में। हमने पिछले सेशंस के अंदर Buddhism, बुद्धिस्ट architecture, Buddhism का ग्रोथ कैसे हुआ, बुद्धा की टीचिंग्स, बुद्धा की फिलोसफीज किस तरह से एक्सपांड होती है, वो सब कुछ हमने देख लिया था। आज का हमारा जो सेशन होगा वहाँ पे हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कि कैसे बुद्धिस्ट architecture के तहत स्तूप का निर्माण किया गया, स्तूप की फिलॉसफी कैसे आती है, स्तूप किस तरह से आगे चलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, पिछले सेशन को ही कंटिन्यू करेंगे। कल के क्लास के अंदर हमने architecture की शुरुआत की थी, मैंने आपको बहुत सारी लोकेशंस बताई थी Buddhism के अंतर्गत और इनफैक्ट बुद्धि की पूरी Buddhism की जो पूरी की पूरी जर्नी है वो भी मैंने आपको दिखाई थी। तो let us revise just the story of the journey of Buddhism, क्योंकि वहां से ही हमारे बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं। तो हमने आपको पिछले क्लास के अंदर अगर आपको याद होगा तो we had discussed the journey of Buddhism और मैंने आपको बुद्ध की जर्नी बता दी थी, है ना। तो बुद्ध की जर्नी अगर आप याद करोगे तो 483 बीसी से उनकी जर्नी शुरू होती है और वहां से ही इनफैक्ट लुम्बिनी नाम की जगह से जब उनका जन्म हुआ वहां से उन्होंने जीवन जीना शुरू किया। मतलब he started living as a prince, Shakya वंश के युवराज हुआ करते थे और करीबन 29 साल की उम्र में at the age of 29 years उनको क्या हो जाता है, निर्वाण प्राप्ति होती है। मतलब मैं कहूँगा कि वो संसार छोड़ के चले जाते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं महाभिनिष्कर्म। तो we we had discuss what is महाभिनिष्कर्म, उन्होंने देख संसार कैसे छोड़ा वो हमने देखा था। और इसी के बाद at the age of 35 years we see जब उनको निर्वाण प्राप्ति हुई। निर्वाण प्राप्ति हुई उसके बाद उनकी टीचिंग्स उन्होंने देने शुरू कर दी। He started giving his first sermon और करीबन 80 साल की उम्र में 568 के आसपास का पीरियड हम लोग कह सकते हैं, 80-82 के आसपास का पीरियड होगा और इसी पीरियड के अंदर उनका डेथ हो गया। कहाँ पे डेथ होता है? आपके यहाँ पे इनका मृत्यु होता है कुशीनगर के अंदर सर, है ना। तो we had discussed all this points, हमने आपको ये सब पॉइंट्स बता दिए थे। निर्वाण गया के अंदर होता है, महाभिनिष्कर्म तो अपने राज्य को ही छोड़ के चले गए थे, वहां से शुरुआत हुई थी। आज हम लोग देखने के वाले हैं कि बुद्ध के मृत्यु के बाद उनके ट्रेडिशंस कैसे आगे चलते हैं सर, है ना। तो जर्नी ऑफ Buddhism के अंतर्गत जो कल्चरल ट्रेडिशंस निकल के आए थे उसके अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि बुद्ध को सिंबल्स के रूप में याद रखा जाता था और बुद्ध ने खुद भी कहा था कि भाई मेरी कोई मूर्ति मत बनाना क्योंकि मैं कोई भगवान तो हूं नहीं, मैं तो एक संत हूं, मैं तो एक असेटिक हूं, मैं तो एक हर्मिट हूं, है ना। तो ये जो कंडीशन क्रिएट हुई थी इसी के बाद हमको पता चल रहा है कि बुद्ध के मृत्यु के बाद इमीडिएटली उनको सिंबल्स के रूप में याद रखा गया था। और सिंबल्स के तहत अगर आप पिछला क्लास याद रखोगे तो मैंने आपको स्तूप बिल्डिंग के बारे में बताया था। तो होता क्या है कि एक साइड के ऊपर बुद्धा के रिलेटेड architecture का डेवलपमेंट होने की शुरुआत हुई and you will find the stupa building activity started over a period of time, है ना। तो आप समझने की कोशिश करोगे, सॉरी मैंने उल्टा यहाँ पे लिख दिया, 568 बीसी में उनका जन्म हुआ था, my bad, okay मैं कुछ पढ़ाते पढ़ाते उल्टा कर दिया सर, है ना। 568 बीसी में उनका जन्म हुआ था और 483 बीसी में उनका मृत्यु हुआ था सर, ठीक है ना।
तो मैं यहाँ पे पढ़ाते पढ़ाते उल्टी टाइमलाइन में लिखवा दिया, 483 बीसी में उनका मृत्यु हुआ था। चलिए वापिस आ जाते हैं सर, ठीक है। तो होता क्या है कि इनके मृत्यु के बाद बुद्ध के रिलेटेड जो भी अस्थियाँ थी, उनकी जो भी रेलिक्स थी, वो सब स्तूपों के अंदर इंक्लूड की गई हैं और ओवर पीरियड ऑफ टाइम करीबन 8 स्तूप बनते हैं। ये 8 स्तूप के बाद धीरे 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 और एक्सपांशन होगा और हमको पता चल रहा है कि फिर बुद्ध की मूर्तियां भी बनने की शुरुआत होगी और यहाँ से बुद्धिस्ट architecture की शुरुआत होती है ना। तो 483 बीसी के बाद वाला जो पीरियड आप देखोगे तो हमको 3-4 चीज़ें मिल रही है। एक तो बुद्धिस्ट काउंसिल्स का निर्माण आपको दिखेगा, you will find the Buddhist councils. और ये बुद्धिस्ट काउंसिल्स के तहत हमने 4 काउंसिल्स के बारे में पिछले क्लास के अंदर डिस्कस कर लिया था सर, है ना। यहाँ से ही पाली लिटरेचर का डेवलपमेंट होगा और हमको ये भी पता चल रहा है कि 3 किताबें लिखी जा रही है, विनय पिताक, सुत्त पिताक एंड अभिधम्म पिताक, है ना। तो याद करोगे आप पिछले क्लासेस को, तो मैंने आपको इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ा दिया है सर, है ना, कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। इसी पीरियड में स्तूप बिल्डिंग की शुरुआत होगी और ये स्तूप बिल्डिंग चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा up till the first century, है ना। पहली शताब्दी तक आते आते इनफैक्ट काफ़ी लोगों का मानना था कि बुद्ध इनफैक्ट है ना एक टीचर के रूप में तो है, पर बुद्ध एक भगवान भी है, है ना। तो इस पीरियड में होता क्या है कि करीबन 78 के आसपास का पीरियड था, this was 78 CE, और कनिष्क करके राजा उस टाइम पे पावर के ऊपर रहता है। और कनिष्क करके राजा के समय पे Buddhism में दो बड़े बड़े संप्रदाय उभर के आए, एक था महायान संप्रदाय और दूसरा था हीनयान संप्रदाय। तो मैं आपको कल के क्लास के अंदर आऊंगा तो ये महायान हीनयान के बारे में थोड़ा बहुत डिस्कस करूंगा। आज अभी मैं स्तूप बिल्डिंग के ऊपर चल रहा हूँ क्योंकि in fact immediately after the death of Buddha, Buddha के मृत्यु के बाद भारत में अलग अलग रीजन्स में स्तूप बनते हैं और अलग अलग डायनेस्टी के जो शासक थे वो स्तूप बिल्डिंग की शुरुआत करेंगे। तो स्तूप के पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या है, स्तूप कैसे बनाए जाते थे, स्तूप का पर्पस क्या है, उन सबको हम लोग आज के क्लास के अंदर देखेंगे। खैर कल के क्लास के अंदर मैंने आपको बुद्धिस्ट साइट्स के बारे में काफ़ी डिस्कस किया था, केव architecture के बारे में दिखाया था और बहुत सारी बातें बताई थी। आज उसी को ही कंटिन्यू करेंगे। पर बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के ऊपर, अनअकैडमी प्लस के ऊपर, तो आप जुड़ सकते हो। हमारे पेड कोर्सेज वहाँ पे चलते हैं and I teach history, optional and general studies both, है ना। तो history का अगर आपको आर्ट एंड कल्चर के रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी है तो you are most welcome to join us the Unacademy platform. In fact fourteen of July से I started off with a batch on optional history paper 1, जहाँ पे एंशिएंट और मिडीवल history का पहला पेपर है और उसके बाद पेपर 2 भी लॉन्च करने वाला हूँ। I have already in fact है ना launched a course on the G S as well sir, modern history, आप वो भी देख सकते हो। इनफैक्ट Subscription लेने के लिए अगर आपको सबसे बेस्ट मैं आपको कहूँगा ऑप्शन वो आपके लिए होगा, वो है कॉम्बैट। आप एवरी संडे हमारे कॉम्बैट के अंदर पार्टिसिपेट करिए। 60 क्वेश्चंस या 60 मिनट्स के अंदर 56 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने होते हैं। And if you are getting good rank into the combat, आपको अनअकैडमी की तरफ से स्कॉलरशिप मिलेगी। This scholarship includes a plus subscription, है ना। तो आप खाली इसमें क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिए, लाइव टेस्ट होता है, लाइव क्विज होता है और अटेम्प्ट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, इसके ऊपर क्लिक करिएगा और ये कोड डालिएगा, PNLIVE करके कोड यूज करिएगा। संडे 11 बजे होता है, हर संडे को होता है and we are providing multiple benefits scholarship के रूप में।
आपको मिल जाएगी। बाकी अगर आप प्रीलिम्स के लिए तैयारी करना चाहते हो तो we have got a two month subscription batch as well. तो आप दो महीने के सब्सक्रिप्शन कोर्सेज के अंदर जुड़ सकते हो। ओनली फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ पूरी की पूरी प्रीलिम्स की क्रैश कोर्स हो जाएगी। हमारे क्रैश कोर्सेज अभी लॉन्च हो गए हैं, आप इसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। अभी बहुत बढ़िया बढ़िया ऑफर चल रही है up till twenty eighth of August and you can actually get good subscription by by taking the GS and optional combo package, है ना। तो जीएस और ऑप्शनल दोनों कॉम्बो पैकेज के अंदर ज्वाइन करिए। Forty nine thousand six hundred eighty के अंदर प्रीलिम्स, मेंस और आपकी ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज कवर हो जाएगी। बुक लिस्ट का आपको पूरी बुक सेट दिया जाएगा। इनफैक्ट आपको लोन की फैसिलिटी अवेलेबल की जाएगी और आपको बहुत डेडिकेटेड हेल्प मिल जाएगी, है ना। तो अभी ट्वेंटी एथ अगस्त तक अभी फीस फोर्टी नाइन थाउजेंड six hundred eighty है, हो सकता है इसकी फीस फिफ्टी वन थाउजेंड भी हो जाए, है ना। तो at least you can make the maximum out of it. बाकी आपको टेस्ट सीरीज इसके अंदर से कवर होती है। इनफैक्ट ये टेस्ट सीरीज की टोटल वैल्यू आप देखोगे तो फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आती है, क्योंकि आप बाहर जाओगे मार्केट में तो प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज अलग से होती है, मेंस की अलग होती है, ऑप्शनल की अलग लेनी पड़ती है। We are providing everything under one roof as well, okay. तो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, आप जुड़िए हमारे साथ। फाइव वन ऑफर है, ये आपको बाद में शायद ना भी मिले। और इनफैक्ट आप में से बहुत सारे बच्चे जो चाहते हैं कि सर अभी हम लोग नए नए शुरू कर रहे हैं तो अगर हमको सब्सक्रिप्शन लेना है तो क्या हमको मेंटरशिप मिल सकती है? तो अगर आपको पर्सनल मेंटरशिप चाहिए तो आप ये सब्सक्रिप्शन लीजिए, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपको पर्सनल मेंटरशिप मिलेगी, आपको अनअकैडमी की तरफ से एक मेंटर अलॉट किया जाएगा जो आपके डे टू डे अपडेट्स को ध्यान रखेंगे और आपको आंसर राइटिंग से लेके हर एक चीज़ के अंदर हेल्प करेंगे। एक टीचर के रूप में दोनों जगह पे मैं कनेक्टेड रहूँगा, आइकॉनिक हो या प्लस सब्सक्रिप्शन हो, क्योंकि as a teacher it is my duty to get connected with the students every time whenever you want, है ना। तो आप लाइव क्लासेस में हमारे साथ इंटरेक्ट कर सकते हो। बेस्ट पार्ट है कि आप ऑडियो इंटरेक्शन कर सकते हो, जो यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वहाँ पे रेज your hand का फीचर आता है where you can directly talk to us. आपकी जो भी क्वेरीज होगी हम लोग ले पाएंगे। बाकी ऑप्शनल का डेडिकेटेड सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल है। I will not suggest कि आप सिंगल ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन लीजिए, जीएस के साथ लीजिए। फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर अभी अवेलेबल अच्छी तरह से हो रहा है। इनफैक्ट बैचेस बहुत सारी चल रही है, ये बैचेस के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हो, एक साल दो साल की, इसमें भी कवरेज मिल जाएगा। और बाकी अगर खाली प्रैक्टिस करनी है तो आप फ्री की टेस्ट सीरीज में ज्वाइन कर दीजिए हमारी। इनफैक्ट हमारे फ्री के क्लासेस भी आप देख सकते हो, वो है हमारे स्पेशल क्लासेस, है ना। तो ये स्पेशल क्लासेस आपको क्या कर रहे हैं, मेरी प्रोफाइल की लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको फॉलो कर दीजिएगा, है ना। तो you will get all my special classes link in the description box as well, क्योंकि इसमें आप मेरी प्रोफाइल में जाओगे ना तो ये सब फ्री क्लासेस होते थे, फ्री क्लासेस, ओके। इसके लिए आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेने की आवश्यकता नहीं, खाली कोड डालना पड़ेगा PNLIVE खाली, है ना। तो आपका फ्री है या पेड है, जब भी आप अनअकैडमी में आओगे तो PNLIVE code के द्वारा हमारे साथ जुड़ सकते हो। इनफैक्ट मैंने इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल history पढ़ाई हुई है, कांग्रेस के प्रेसिडेंट्स पढ़ाए हुए हैं, फॉरेन रूलर्स या फॉरेन ट्रैवलर्स इन इंडिया की कहानी बताई है। तो I have taken multiple sessions, आप इसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। बाकी आपको मेरी जीएस की नई बैच शुरू हो गई है fourteen of August, eleventh of August से हमने शुरू किया, मतलब अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। इसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हो after taking the subscription PNLIVE करके। ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है। चलिए हम लोग आगे चले जाते हैं। Let's go to the stupa architecture.
एंड let's see कि ये स्तूप architecture की शुरुआत कैसे हुई और स्तूप क्यों बनाए गए थे, है ना। तो कल मैंने आपको बुद्धिस्ट architecture के अंदर स्तूपा के बारे में पढ़ा दिया था सर। तो मैंने आपको बुद्धिस्ट साइट्स के बारे में भी पढ़ाया था और मैंने आपको बताने की भी कोशिश की थी कि Buddhism के अंतर्गत बुद्ध के मृत्यु के बाद ये स्तूप बहुत जगह के ऊपर बनते हैं, है ना। तो कल का अगर आपको सेशन याद होगा तो इनफैक्ट हमने आपको एक मैपिंग करवाया था सर। तो मैंने आपको ये मेजर बुद्धिस्ट साइट्स बताई थी, अलग अलग डायनेस्टीज के द्वारा बनती हैं। अब देखिए उसमें स्तूप बहुत इंपॉर्टेंट है। स्तूप बिल्डिंग एंड स्तूप का इंपॉर्टेंस आपको वहां तक दिखेगा क्योंकि UPSC ने भी इसके ऊपर से एक बार क्वेश्चन पूछा है। There was a question which was asked by UPSC regarding the development of stupa architecture, और बेसिकली स्तूप के ऊपर की जो डिजाइन है, स्तूप के ऊपर की जो पूरी की पूरी फॉर्मेट है उसके ऊपर था। तो उसके ऊपर मैं कल एक आध दिन ऐसा हो तो I make a small video on the question that was asked in the UPSC examination. पर स्तूप का आपको इंपॉर्टेंस दिखेगा, है ना। स्तूप आपको ज्यादातर कहाँ दिख रहे हैं, तो ओरिजिनली स्तूप तो यहाँ पे दिखेंगे जहाँ पे बुद्ध का मृत्यु हुआ था। क्यों? क्योंकि एट प्लेसेस वर there, आठ जगह ऐसी थी। उसमें पीपरहाव करके एक जगह है यूपी के अंदर, that is the oldest site जहाँ पे स्तूप मिला हुआ है सर, है ना। उसकी जगह आप देखोगे तो आपको रामपुत्र करके एक जगह दिखेगी, you will find Ramnagar कहेंगे हम लोग सर, है ना। आ, उसके साथ आप देखोगे तो आपको गया जगह दिख जाती है सर, आपको श्रावस्ती दिख जाएगा सर, है ना, आपको कुशीनगर दिखेगा, क्योंकि ये सब वैसी जगह थी जो बुद्ध के जीवन के साथ थी। पावा करके एक जगह दिखती है, you will find a place called as Pava, क्योंकि पावा के अंदर एक छोटा गणसंघ हुआ करता था, मल्ल राजवंश हुआ करता था। तो वो सब जगह थी जहाँ पे स्तूप बिल्डिंग की शुरुआत होगी सर, है ना। अब मुझे आपको आज के क्लास के अंदर ये बताना है कि ये स्तूप है क्या सर, है ना, और स्तूप का निर्माण कैसे हुआ, स्तूप की कहानी क्या है सर, ठीक है। तो आज हम लोग थोड़ा बहुत स्तूप की थियरी के ऊपर चले जाएंगे और देखेंगे कि बुद्ध के मृत्यु के बाद इमीडिएटली जो architecture शुरू हुआ उसमें स्तूप बिल्डिंग बहुत चलता है। उनकी मूर्तियां बहुत बाद में ऐड होगी, मतलब बुद्ध की जो ह्यूमन इमेजेस है ना वो कब बनती है पता है? बुद्ध की ह्यूमन इमेजेस बनेगी यहाँ पे, क्योंकि महायान जो है वो बुद्ध को गॉड के रूप में कंसीडर करता है, और इसके लिए फिर हमको पता चलता है कि आइडल वर्शिप शुरुआत हो जाएगी। और जब आइडल वर्शिप शुरू होगी ना तो उसके बाद क्या होगा कि उनकी मूर्तियां बनने की शुरुआत। तो अभी तो टाइम है उसके लिए, तो अभी टाइम है। अभी तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं क्योंकि बुद्ध को सिंबल्स के रूप में याद रखा गया था। कल का क्लास याद करिए तो मैंने आपको पांच सिंबल्स के बारे में बताया था, है ना, कि बुद्ध के जीवन के साथ पांच ऐसी घटनाएं थी जो मूलतः से हम कह सकते हैं कि उनको सिंबॉलिक वे के अंदर architecture में इंक्लूड किया गया था। अब देखिए, हमेशा कोई भी architecture होता है, कोई भी स्थापत्य होता है, उसके पीछे की एक फिलॉसफी होती है, एक फलसफा होता है। ये फिलॉसफी के आधारित ही कोई भी स्थापत्य, आज आप मंदिर देख रहे हो, है ना, तो you see a temple over here, तो टेम्पल के पीछे की एक फिलॉसफी है कि ये क्यों ऐसे बना है, उसके पीछे का शेप ऐसा क्यों है सर, ठीक है। तो वैसे स्तूप की भी फिलॉसफी है। आपको बुद्ध के जीवन के अंदर जो घटनाएं हैं, जैसे हाथी दिखेगा आपको, हाथी की फिलॉसफी है क्योंकि Buddhism में हाथी का इंपॉर्टेंस बहुत है। उनकी मदर थी महादेवी या महामाया के रूप में पहचानते, उनको हाथी का एक सपना आया था, she got a dream of an elephant, है ना। तो ऐसे बहुत सारे आपको इंस्टेंसेस दिखेंगे, ऐसे बहुत सारे इवेंट्स दिखेंगे जहां पे कंटिन्यूसली हमको एक चीज देखने को मिल रही है, कि जो बुद्धिस्ट सिंबल्स है उसको हाईलाइट किया। तो स्तूप इन्हीं में से ही एक चीज़ दर्शाता है। और स्तूप के बारे में मैंने आपको कल के क्लास के अंदर बताया भी था कि स्तूप क्या दर्शाता है सर, ठीक है। तो स्तूप सिग्निफाइज डेथ इन Buddhism, है ना, ये क्या दर्शाता है, सिग्निफाइज डेथ इन Buddhism, ये मृत्यु को दर्शाता है। और मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि ये स्तूप क्यों बनता है, what is the reason behind that, है ना, समझे कि नहीं समझे। तो बेसिकली पाली के अंदर ये शब्द आपको मिलेगा, इन द पाली लिटरेचर। बुद्ध अपने जीवन के आखिर के समय पे थे तो आनंद के साथ चर्चा कर रहे थे और आनंद उनका शिष्य था और उनका कजिन भी हुआ करता था। वो कहता है कि महाराज आपके मृत्यु के बाद हम आपको कैसे याद रखेंगे, after your death I will be able to remember you, है ना। तो बुद्धा कहते हैं कि मुझे आ, मेरी जो अस्थि है, मेरी जो रेलिक्स है, वहाँ पे थुप बना दीजिएगा सर, ठीक है। तो बुद्ध की जितनी भी अस्थियाँ थी उनको इकट्ठा करके थुप बने हैं सर, ठीक है। और ये थुप का निर्माण ही बेसिकली स्तूप के रूप में बोले गए सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो what do we see over here, there were multiple sites जहाँ पे ये स्तूप बनने की शुरुआत होती है और यहाँ से एनसीईआरटी के बेसिस के ऊपर चले जाते हैं सर, ठीक है। तो पहली तो चीज़ें आप देखोगे तो बुद्धिस्ट architecture में चैत्यस बनी है। चैत्यस मैंने आपको कल के क्लास के अंदर याद कराया था कि बुद्ध जब जिंदा भी थे सर, है ना, उस पीरियड के समय पे भी आपको चैत्य निर्माण दिखेगा, चैत्य विहार। क्यों चैत्य विहार बन रहे थे? क्योंकि चैत्य विहार एक ऐसी मॉन्यूमेंट्स हुआ करते थे जहाँ पे ये लोग प्रार्थना करते थे और यहाँ पे रुकते थे। So many of the Bodhi saints, जितने भी बुद्ध के संघ के अंदर उनके शिष्य हुआ करते थे, उनके डिसाइपल्स हुआ करते थे, they used to stay along, है ना। तो ये गाँव के अंदर रुकते थे कहीं ना कहीं, तो इनको रुकने के लिए एक जगह चाहिए होती है सर, गेटिंग पॉइंट, है ना। तो ये जो सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हो रही है, इन्हीं बेसिस के ऊपर से हमको पता चल रहा है कि आ, ये चैत्य विहार का निर्माण हुआ और बुद्ध के मृत्यु के बाद इमीडिएटली स्तूप बनने की शुरुआत हुई। अब देखिए स्तूप की कहानी क्या है उसके ऊपर थोड़ी बहुत चले जाते हैं। What is the story of the stupa as well sir, ठीक है ना। अब यहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर बोला गया है why the stupas were built, है ना, ये स्तूप क्यों बनते हैं उसके पीछे की स्टोरी हमको यहाँ से मिल रही है सर, ठीक है। So there were other places that too were regarded as sacred, यहाँ पे एनसीईआरटी कहती है this was because the relics of the Buddha, Buddha की जितनी भी अस्थियां थी such as his bodily remains, उनके जो शरीर के अंग थे जलाए हुए क्योंकि उनको क्रिमेट किया गया था, और, और his objects were buried over there. अब देखिए स्तूप है ना दो प्रकार से आपको दिखेंगे, एक होंगे शारीरिक स्तूप, है ना। शारीरिक स्तूप का मतलब क्या होता है कि जहां पे बुद्ध की अस्थियां थी सर, शारीरिक का मतलब क्या होगा सर, है ना, समझे कि नहीं समझे, कि जहां पे बुद्ध की बॉडी के पार्ट्स हुआ करते थे, तो वो आठ ही जगह थी, there were only eight places. Okay, तो आप किताब के अंदर देखोगे ना, खास करके आप फाइन आर्ट्स की एनसीईआरटी में देखेगा, फाइन आर्ट्स की एनसीईआरटी में स्तूप architecture के साथ लिंकेज है, पर प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि स्तूप की जो फिलोसफिकल बेसिस है वो history में आती है, स्थापत्य में तो उसका एप्लीकेशन है। समझ में आ रहा है आपको? आप देखिए कि इतिहास को जब आप इतिहास के रूप में मत देखिए, क्योंकि architecture is part of history, architecture is the application of the theoretical side. तो बुद्ध के जो टीचिंग्स थे, बुद्ध के जो विचार थे, बुद्ध के जीवन की जो घटना थी, वो स्थापत्य के रूप में आ रही है। कल्चरल ट्रेडिशंस, मतलब हम लोग कहते हैं सांस्कृतिक परंपरा के रूप में, है ना। तो आप जब सांस्कृतिक परंपरा को देख रहे हो, भारतीय इतिहास की कोई भी हो गई, उसके पीछे की थियरी आपको क्लियर होगी तो आपको पता चलेगा कि ये बिल्डिंग ऐसा क्यों बना है, समझे कि नहीं समझे। तो बुद्ध के मृत्यु के बाद तात्कालिक रूप से आप देखोगे तो आपको शारीरिक स्तूप दिखेंगे आठ। ये आठ ऐसी जगहें थी, this were the places related to Buddhism.
This were the places related to Buddha, जहां पे सीधे सीधे तौर के ऊपर बुद्ध विजिट किए गए थे या बुद्ध ने अपना जीवन का बहुत सारा इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे प्ले किया था सर, ठीक है। और ये वो सब जगह थी जहाँ पे गण संघ इनफैक्ट है ना अंदरों अंदर फाइट भी करते हैं कि हमको अस्थियां दे दो, हमको अस्थियां दे दो। कुछ कुछ जगह के ऊपर उनके जो ऑब्जेक्ट्स हुआ करते थे, ऑब्जेक्ट समझ में आ रहा है, उनकी कोई भी वस्तु हुआ करती थी, जैसे बुद्ध का आ, कटोरा था, he used to carry a bowl with himself, है ना, तो उनके जो बोल थे वो बोल को भी इंक्लूड किया गया। तो मूलतः से आप देखिए कि बुद्ध ने आनंद को अपने जीवन के आखिर के पीरियड के अंदर कहा था, क्या कहा था आनंद को कि भाई मेरे मृत्यु के बाद मेरे शरीर की जो अस्थियां है, my relics eventually has to be buried down, है ना, उसको आप एक जगह पे इकट्ठा करिएगा और उसके आजू बाजू में एक टिल्ला बना दीजिएगा सर, है ना। तो ये अस्थियां है बुद्ध की, एक डब्बे के अंदर रख दिया है और उसके आजू बाजू में एक टिल्ला बना दिया है और यहाँ से ही आपका स्तूप बिल्डिंग की शुरुआत हो गई सर, ठीक है। तो ये पाली के अंदर थुप बोला गया था और बुद्ध ने कहा था कि मेरी जो भी अस्थियां है, मेरा जो भी सामान है, एक माउंड, एक टिल्ले के ऊपर इकट्ठा कर दीजिएगा, इसी को ही स्तूप कहा गया है। सो है ना, so the mounds were known as a stupa, या in the Pali literature we call it as thupa, है ना, इसको क्या कहते हैं, थुपा। समझ में आया कि नहीं है आपको? तो पहले तो ये चीज़ पता हो जानी चाहिए। अब होता क्या है कि आपको यहाँ से दो तीन चीज़ें पता चलेगी। ये जो स्तूप ट्रेडिशन है ये भारत में पहले से एग्जिस्ट किया जा रहा था, समझे कि नहीं समझे? तो हमेशा याद रखिएगा, the tradition of erecting stupa may have been pre Buddhist. Pre Buddhist का मतलब क्या है कि बुद्ध ने बोला उसके पहले भी शायद तक स्तूप बनते होंगे। इनफैक्ट ये जो स्तूप ट्रेडिशंस के अंदर प्री बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस क्यों लिखे गए उसके पीछे की मैं कहानी बता देता हूँ। क्योंकि ये जो स्तूप ट्रेडिशंस है इसके अंदर में आपको पता चलता है कि ऋग्वेद के अंदर भी स्तूप नाम के शब्द की बात की गई है। So even in the Rigveda we do get instances the mention of the word stupa, पर उसमें रेलिक्स की बात नहीं की गई है। There is no mention of direct relics in the Rigveda. Okay, तो ऋग्वेद के अंदर बात तो की गई है, there has been talk about the word stupa, but we do not find directly relics which were created over a mound, उसकी सीधी बात नहीं की, बट स्तूप का मेंशन तो आपको मिल ही जाता है सर, ठीक है ना। So the tradition of erecting stupa may have been pre Buddhist. याद रखेगा, यहां से क्वेश्चन बनेगा, क्या क्या भाई स्तूप Buddhism के साथ एक्सक्लूसिवली जुड़ा हुआ है? आपको क्या क्वेश्चन आ जाएगा, क्या स्तूप बिल्डिंग का जो पूरा पार्ट है वो Buddhism का एक्सक्लूसिव है या इसके पहले भी बनता था, इसके बाद में भी बनता था? तो याद रखना चाहिए कि द स्तूप ट्रेडिशंस वो प्री बुद्धिस्ट, Buddhism के पहले भी हमको स्तूप के ट्रेडिशंस मिल जाते हैं सर, ठीक है। But they came to be associated with Buddhism. क्या लिखा है दूसरी लाइन कि उसका जो पूरा का पूरा जो मेंशन है वो Buddhism के साथ ही होता है, क्योंकि Buddhism के कारण वो ज्यादा पॉपुलर हो गए सर। तो हो सकता है कि पहले के समय के अंदर जब कोई व्यक्ति का मृत्यु होता था तो उसकी अस्थियों को आजू बाजू में एक टिल्ले के रूप में ढेर बना के लोग वहां पे उसकी अस्थियों को संभाल के रखते थे, है ना। माइट बी अ पॉसिबिलिटी कि when ever a common person या रिच पर्सन, हो सकता है कोई राजा का मृत्यु हुआ हो या कोई साधु का मृत्यु हुआ हो, तो उस समय के दौरान उनकी जो अस्थियां थी उन सबको इकट्ठा करके उनके आजू बाजू में एक माउंड बना दिया जाता था। माउंड को क्या कहते हैं, टिल्ला कहते हैं हम लोग। सादी भाषा में क्या कहेंगे कि मट्टी का एक टिल्ला, मट्टी का एक ढेर। समझ में आ रहा है आपको सर, ठीक है ना। So we call this thing as tilla, tilla कहते हैं ना हम लोग, है ना।
So in the Hindi language we call it as टीला, है ना, या ढेर कहते हैं मट्टी का एक बहुत सारा क्ले हो गया सर, है ना, ईंट हो गई, उन सबसे इकट्ठा करके इन्होंने बनाने की शुरुआत कर दी सर, ठीक है। सो मूल कहाँ से क्या है, है ना, हमको यहाँ पता चल रहा है कि इसमें रेलिक्स थे, इसमें अस्थियाँ थी बुद्ध की, और बेसिकली बुद्ध के बाद उनके जो शिष्य थे उनके भी स्तूप बनने की शुरुआत हो गई। So since they contained relics regarded as sacred, यहाँ पे जितने भी रेलिक्स थे वो बहुत पवित्र हुआ करते थे। The entire stupa came to be venerated as an emblem of both the Buddha and Buddhism. मतलब आप देखने की कोशिश करिए कि ये स्तूप इनफैक्ट इतने पवित्र हुआ करते थे, ये स्तूप इतने पवित्र हुआ करते थे, इसके कारण इनको लग रहा था कि भाई ये हम लोग के लिए बहुत ही इनफैक्ट है ना पवित्र जगह है, और इनफैक्ट ये बुद्ध के लिए इनफैक्ट है ना एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेस के रूप में उभर के आ गए सर, है ना। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि कहाँ कहाँ से ये स्तूप ट्रेडिशन बनने की शुरुआत हो रही है, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि किस तरह से स्तूप ट्रेडिशन का निर्माण हुआ Buddhism के साथ जुड़ा हुआ सर, ठीक है ना। तो प्लीज़ रिमेंबर this places, आपको एटलीस्ट ये प्लेसेस पता होनी चाहिए कि कहाँ कहाँ पे स्तूप architecture का डेवलपमेंट होने की शुरुआत हो रही है। और स्तूप architecture के अंतर्गत जब हम लोग बताने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे स्तूप के निर्माणों के पीछे की जो कहानी है वो भी आपको पता चल जाएगी सर, ठीक है ना। तो आपको ये चीज़ पता चल गई कि कहाँ कहाँ पे स्तूप बने हैं और किस तरह से चीज़ें चलती रहती है सर, है ना। तो स्तूप की लोकेशंस को आप याद रखिए कि कहाँ कहाँ पे बनी है, कौन से कौन से किंगडम्स के द्वारा बनवाई गई थी, और ये जो स्तूप की लोकेशंस हुआ करती थी मूलतः से आप समझने की कोशिश करोगे तो हमको यहाँ से इनफैक्ट प्रश्न आ सकता है कि बुद्ध के जीवन के साथ इमीडिएटली जहाँ जहाँ स्तूप बने थे वो कौन से थे सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो आपको क्वेश्चन आ सकता है कि which are the eight places, which are the eight places of stupa building. याद रखेगा कि uh, बुद्ध के जीवन के साथ आठ ऐसी जगहों का हाईलाइट कराइए जहां पे इनफैक्ट सीधे सीधे तौर के ऊपर से हमको पता चलता है कि बुद्ध ने इनफैक्ट है ना स्तूप बनाने की शुरुआत की थी सर, समझे कि नहीं समझे। तो आपको क्वेश्चन आ सकता है, they can ask you कि भाई ये जो रेलिक्स थे ये इसी को ही शारीरिक स्तूप के रूप में पहचानते हैं। इसमें सात वत्ता एक है, सात वत्ता एक का मतलब क्या है कि देर आर सेवन प्लेसेस जहां पे मूलतः से स्तूप बने। एक अस्थि बुद्ध के ब्राह्मण ने ले ली थी। एक्चुअली क्या नाम था, द्रोणा करके एक ब्राह्मण हुआ करते थे, और द्रोणा करके एक ब्राह्मण थे, उन्होंने डिसाइड किया कि मैंने इनका वो क्रिमेशन किया है तो फिर मुझे भी इनकी अस्थियां मिलनी चाहिए, है ना। तो एक तो ब्राह्मण जी ने ले ली सर, वो द्रोणा करके ब्राह्मण हुआ करते थे, तो बाकी सात ऐसी जगहें थी जहां पे स्तूप बनते हैं। तो याद रखेगा the places of early stupa, The places of early stupa, आपको क्वेश्चन आ सकता है, they can ask you a question कि which are the places of early stupa और the first I would say the stupa art was created sir, है ना। तो आपको यहाँ से क्वेश्चन आ जाएगा कि which are the places, तो हम लोग मैपिंग कर देते हैं, let us do a mapping of the early stupa places, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि बुद्ध के मृत्यु के बाद इमीडिएटली कहाँ कहाँ पे स्तूप बना है, तो हमको आइडिया रहना चाहिए कि which are the places where the stupa architecture was created sir, ठीक है। तो आपको सबसे प्रोमिनेंट जगह जो दिखेगी वो आपको यहाँ पे दिखेगी राजगीर सर, है ना, याद रखेगा राजगीर। अब राजगीर क्यों दिखती है? क्योंकि इस टाइम पे इमीडिएटली राजा था अजातशत्रु, और Ajatashatru was a follower of Buddha, वो एक्चुअली बुद्ध का शिष्य बन गया था। तो बुद्ध के मृत्यु के बाद क्या होता है कि उनकी अस्थियों के लिए लड़ाई हो गई थी, there was a battle regarding कि बुद्ध की अस्थि हम लेंगे, बुद्ध की अस्थि हम लेंगे सर, ठीक है। तो पहली तक तो राजगीर आपको दिखेगी, अजातशत्रु करके राजा था, वो कहता है कि नहीं मैं लेके जाऊंगा बुद्ध के स्तूप को क्योंकि बुद्ध हमारे लिए बहुत प्रिय है सर, ठीक है। तो एक तो अस्थि का पार्ट इनके पास चला गया, तो इसने एक स्तूप बना दिया राजगीर वाले रीजन में। दूसरा आप देखोगे तो आपको वैशाली दिखेगा सर, है ना, वैशाली भी बिहार के अंदर ही है, ये सब जगह बिहार और यूपी के रीजन में दिखेगी। अब वैशाली के अंदर आपको लिच्छावी कुल के राजा दिखेंगे, you will find the dynasty of Licchavi. In fact Mahavir की मदर आप देखोगे तो वो भी लिच्छावी के साथ जुड़ी हुई थी। And Licchavi was a very prominent Gana Sangha at that time. अगर मैंने आपको याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि कुछ कुछ सिक्स सेंचुरी बीसी में बहुत सारे गण संघ थे, तो वो छोटे छोटे राज्य हुआ करते थे जिसे हम लोग रिपब्लिक कहते हैं। लिच्छावियों का जो राज्य था Vaishali state, that was actually an example of early republic sir, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो एक तो ये जगह दिख जाएगी, इसके साथ साथ आपको नेपाल के अंदर लुम्बिनी दिखेगी, you will find a place called as Lumbini sir, है ना। So you will find a place called as Lumbini. Lumbini क्यों? क्योंकि यहाँ पे बुद्ध का बर्थ हुआ था, तो यहाँ पे भी काफी लोगों ने डिमांड किया कि भाई यहाँ पे एक स्तूप बनना चाहिए, there should be a stupa, क्योंकि हमारे महाराज जी है, इनका मृत्यु हो चुका है, इनकी अस्थियों को ऊपर अगर हमको स्तूप बनवाना है तो ऐसी जगह पे हम लोग बनाएंगे जहां पे एक लैंडमार्क क्रिएट हो सके सर, ठीक है। तो Lumbini became a very important place for the stupa creation sir, ठीक है। लुम्बिनी मतलब कपिला वस्तु हम लोग लिखेंगे, लुम्बिनी का मतलब क्या है, कपिला वस्तु लिखेंगे, सॉरी my bad, Kapila वस्तु लिख देंगे, क्योंकि Kapilavastu was the capital of the Shakya dynasty and वहां से इनफैक्ट बुद्ध का पूरा का पूरा किंगडम चलता था सर, है ना। तो लुम्बिनी की जगह आप कपिला वस्तु लिख सकते हो, you can highlight the place called as Kapilavastu, क्योंकि वो वहां से ज्यादा रेलेवेंट है सर, ठीक है ना। तो हम लोग लुम्बिनी हटा देते हैं, just a second, my bad, हम लोग कपिला वस्तु लिखेंगे क्योंकि कपिला वस्तु करके जो राज्य था वहां से ही उनका पूरा शासन चल रहा था, राइट सर, है ना। तो उनकी पूरी की पूरी पॉलिटिकल डायनेस्टी वहां कपिला वस्तु से ही चल रही थी। आ, कपिला वस्तु के अलावा आपको एक दो तीन जगह हो गई सर, है ना। उसके साथ साथ आप देखोगे तो आपको एक जगह दिखेगी पावा। आपको कौन सी जगह दिखेगी? पावा। आज के मॉडर्न डे बिहार के अंदर ही है सर, है ना, पावा, या इसी को ही पावापुरी कहते हैं। एक्चुअली पावापुरी और Pava is a place which is related to Buddhism and Jainism both, याद रखेगा सर, है ना। पावा एक ऐसी जगह है जो Buddhism के साथ भी जुड़ी हुई है क्योंकि यहाँ पे बुद्धिस्ट स्तूप आया हुआ है।
बुद्ध का रेलिक्स आपको दिख जाएगा, रेलिक्स ऑफ बुद्धा, और यहाँ पे स्तूप आया हुआ है। Pava is also place which is also part of the Jainism. वो क्यों जैनिज्म के रिलेटेड है पता है कि नहीं पता आपको सर? ठीक है, the reason is कि महावीर की डेथ प्लेस भी यहाँ पे थी। महावीर ऑल्सो पास्ड अवे, इनका मृत्यु पावापुरी के अंदर ही होता है, याद रखेगा सर, है ना। तो आपको पूछेगा कि which of the following places are common between Jainism and Buddhism, क्या पूछता है आपको पता है ना कि कुछ कुछ ऐसी जगहों का मेंशन बताइए जो कॉमन है Buddhism और जैनिज्म के बीच में, क्योंकि बुद्ध और महावीर समकालीन थे। हमने आपको पिछले क्लास के अंदर बताया था, किताब थी श्रमण फाल सूत्र। तो श्रमण फाल सूत्र करके जो किताब है उसके अंदर इस चीज़ का बहुत ही क्लियर कट मेंशन है कि बुद्ध के समकालीन बहुत सारे ट्रेडिशंस निकल के आए थे। खैर उसमें से Buddhism बहुत पॉपुलर हुआ, उसके पीछे का कारण बुद्ध के टीचिंग्स थे सर, है ना। तो पावा करके जगह आपको दिखेगी, please remember this place as well. इसके सिवाय आपको आज के बिहार वाले प्रदेश के अंदर रामग्राम करके एक जगह दिखती है सर, है ना, रामग्राम, रामग्राम। इनफैक्ट अशोक खुद यहाँ पे विजिट में जाएगा, Ashoka will be visiting to the Ramagram as well sir, ठीक है। इसके साथ साथ आप देखोगे तो आपको मिलेगी एक दो तीन चार पाँच पाँच और पाँच, पाँच जगह हो गई सर, है ना, पाँच ग्राम, पाँच जगह हो गई सर, ठीक है। कपिला वस्तु इसके ऊपर आ गई, छठी हम लोग इसके अंदर से इंक्लूड कर सकते हैं सर, ठीक है। रामग्राम मिल रहा है। इसके साथ साथ आपको दिखेगी एक जगह जो हमारे लिए बहुत इनफैक्ट इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है वेथपीड़ा सर, है ना। कौन सी जगह है? वेथपीड़ा, याद रखेगा। Vethapida is a place in the North India only sir, मतलब वही यूपी बिहार वाले पट्टे के अंदर ही आपको दिखेगा सर। वहां पे भी एक स्तूप मिलता है और आखिर में स्तूप मिलता है कुशीनगर के अंदर, है ना। So the last stupa that we find in Kushinagar, कहाँ पे कुशीनगर? क्योंकि Kushinagar is a place where the death of Buddha took place, है ना, the death of Buddha took place, है ना। तो आपको कहाँ कहाँ जगह मिल रही है? आपको पावा, राजगीर, वैशाली, रामग्राम, वेथपीड़ा, कुशीनगर एंड कपिलावस्तु, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात जगह हो गई सर, सात जगह हो गई। This are the seven prominent places जहाँ पे स्तूप बने। प्लस एक द्रोणा लेके गए। द्रोणा कौन थे? द्रोणा वाज ए ब्राह्मण, और ब्राह्मण ने कहा कि भाई मुझे अस्थियां मिलनी चाहिए। समझ में आया कि नहीं है आपको सर? ठीक है ना। तो यहाँ से ही बेसिकली फिर पीपरहाव करके एक जगह बनती है। कौन सी जगह बनती है? पीपरहाव सर, है ना। तो पीपरहाव करके जो जगह मिली है वहां पे फिर अस्थियां डेवलप हो गई and this became the oldest stupa sir. समझे कि नहीं समझे, है ना। तो ऐसे आपको बहुत सारे स्तूप दिखेंगे। You will find multiple stupas that will be built over a period of time, जो बुद्ध की अस्थियों के साथ जुड़े हुए थे, और इसी को ही हम लोग शारीरिक स्तूप के रूप में पहचानते हैं। They are actually known as the शारीरिक स्तूप। शारीरिक स्तूप का मतलब क्या होता है सर? ठीक है, इसमें सांची नहीं आता है। याद रखेगा कि Sanchi is the place which was not part of the original stupa building, क्योंकि सांची में तो लेटर ऑन अशोक ने बनाया था। बरहौत भी नहीं आएगा, समझ में आया कि नहीं आया? इवन सारनाथ भी नहीं आता है सर, ठीक है। इसमें आपको कुशीनगर के अंदर ही दिखेगा जो ये साइट्स दी गई है ना सर। तो अर्ली स्तूप ट्रेडिशंस के बारे में आपको प्रश्न आ सकता है, किताब में नहीं दिया है पर एटलीस्ट मैंने आपको लोकेशंस लिखवा दी है, क्योंकि मेरा कार्य ये है कि मैं आपको इनफैक्ट इसकी लोकेशंस ज़्यादा बता दूं सर, ठीक है। अब सवाल ये था कि प्रारंभिक जो स्तूप बने उसे शारीरिक स्तूप कहते हैं सर, ठीक है, उसे शारीरिक स्तूप कहते हैं। कौन सी जगहों पे बने हैं? तो इन सब जगहों का नाम याद रखिएगा, पावा, वैशाली, आप देखेंगे वैशाली, कपिलावस्तु, राजगीर, रामग्राम, बेथपीड़ा, कुशीनगर, है ना, समझे कि नहीं समझे। और एक द्रोणा करके ब्राह्मण थे वो लेके गए, वहां से फिर पीपरहाव का स्तूप बना। पीपरहाव स्तूप is very famous. Total मिला के आठ स्तूप निकल के आएंगे। सेवन प्लस वन याद रखोगे, ये एट कर दोगे तो भी चलेगा, आपकी इतनी पूरी कहानी पता होनी चाहिए। और इनफैक्ट इसी का ही सबसे पहले एक्सकेवेशन हुआ था। तो मैंने आपको कल के क्लास के अंदर बताया था ना, विलियम क्लैक्सटोन पेपे, विलियम क्लैक्सटोन पेपे, तो उसी की ही बात कर रहा था मैं कल के क्लास के अंदर सर, ठीक है। इन्होंने इसको डिस्कवर किया था। क्यों डिस्कवर किया था? क्योंकि नॉर्थ इंडिया में उस टाइम पे बहुत बड़ा फमाइन आया हुआ था, पानी की किल्लत हो रही थी। 1897, 1898 का पीरियड है, अर्ली 1900s में ट्रांजिशन हो रहा है, और तब हमको पता चल रहा है कि ये पीपर हाउस स्तूप का डिस्कवरी हो रहा है, the discovery of the Piprahwa stupa is taking place sir, ठीक है। अब कहानी क्या है, पहले तो आठ स्तूप बने, पहले कितने स्तूप बने? आठ स्तूप बने सर, है ना। अब पहले आठ स्तूप थे जहां पे रेलिक्स ऑफ बुद्धा हुआ करते थे। रेलिक्स मतलब बुद्ध की अस्थियां थी। अब अशोक पावर के ऊपर आया, अशोक पावर के ऊपर आया। अब अशोक कहता है कि यार मुझे भी स्तूप बनाने हैं, I also want to make a stupa, है ना, समझे कि नहीं समझे। अब बुद्ध की अस्थियां तो सब जगह पे फिट हो गई है क्योंकि स्तूप के ऊपर एक कंस्ट्रक्शन क्रिएट हो गया था, there was a construction over the stupa, समझे कि नहीं समझे, है ना। अब स्तूप के ऊपर कंस्ट्रक्शन हो गया है, मुझे तो अब स्तूप बनाना है, I want to make more stupa, मुझे सब में अस्थियां डालनी है। तो अशोक क्या करेगा पता है, अशोक ने कुछ कुछ स्तूपों को खोला, he actually opened up the stupa. और स्तूप के अंदर बुद्ध की जो अस्थियां थी ना, एक डब्बे के अंदर रखी थी। बेसिकली आप देखोगे क्ले का पॉट होता है काइंड ऑफ, वैसी चीज़ों के अंदर रखी जाती थी, या कोई ब्रास का ऑब्जेक्ट हो गया सर, है ना, उसके अंदर रखी जाती थी। ब्रास का एक हम लोग कह सकते हैं घड़ा कह सकते हैं, या काइंड ऑफ क्ले का पॉट हो गया, मट्टी का, माटी के बर्तन से बना हुआ कुछ पॉटरी ट्रेडिशन उसके अंदर रखते थे सर। तो अशोक ने खोल दिया उसको, बोले तोड़ो उसको, है ना। तो अशोक ने इनमें से काफ़ी सारे स्तूपों को खुलवाया, समझे कि नहीं समझे। अशोक कुछ कुछ स्तूपों को खोलता है, खोलने के बाद कहता है कि इनमें से कुछ कुछ में से अस्थियाँ निकाल दो, कुछ कुछ जो उनके रिलिक्स थी, उनकी अस्थियाँ थी वो निकालो। और निकालने के बाद अशोक ने उनमें से नए स्तूप बनाए सर, है ना। अब अशोक के लिए बोला तो जाता है उसने 84,000 स्तूप बनाए। कितने बनाए? चौरासी हजार स्तूप बनाए। पर मुझे लगता है कि this figure is exaggerated sir, समझे कि नहीं समझे। ये जो आंकड़ा है ये थोड़ा एग्जैजरेटेड आंकड़ा है। एग्जैजरेशन का मतलब है कुछ ज़्यादा ही अशोक के लिए बोला गया है। एक्चुअली अशोक ने खुद ने क्लेम नहीं किया था सर, ठीक है। बट आपको एक किताब दिखेगी अशोक वदना और दिव्य वदन करके एक और किताब दिखती है सर, ठीक है। इनफैक्ट आपको श्रीलंका के इतिहास की एक किताब दिखेगी महावंश, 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 और दूसरे किताब दिखती है द्वीपवंश, है ना। Mahavansh and Dvipvansh, this are the two books actually which claims कि अशोका हैड बिल्ट the stupas, 84,000 stupas, है ना। इनफैक्ट एक किताब है अशोक वदन। अशोक वदन कहता है कि अशोक ने बुद्ध के जो रिलिक्स थे वो पुराने स्तूपों से निकाल दिए सर, ठीक है। और जहां जहां पे इनफैक्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टाउन्स हुआ करते थे अशोक के समय के, अब अशोक के टाइम से पाटलिपुत्र बहुत इंपॉर्टेंट था, सांची बहुत इंपॉर्टेंट था, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में कुछ कुछ टाउन्स इंपॉर्टेंट थे। आप याद करिए पिछले चैप्टर को, chapter number two as far as we had discuss, तो उसमें मैंने आपको अशोक के बहुत सारी पॉलिटिकल history बताई थी सर, है ना, साम्राज्य विस्तरण बताया, तो उसमें कुछ कुछ जगहों के ऊपर अशोक ने स्तूप बनवा दिए सर, है ना। So what Ashoka did, Ashok ने इनफैक्ट ये बनाया। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि ये कौन सी किताब है sir, so the name of the book है ना, ये टेक्स्ट का नाम याद रखेगा अशोक वदन। और अशोक वदन के साथ साथ महावंश एंड द्वीपवंश, जिसने क्लेम किया कि अशोक ने 84,000 स्तूप बनवा दिए, मतलब ये तो कुछ ज़्यादा ही वो है ना कि फेंका फेंकी कर दी है सर, समझे कि नहीं समझे, क्योंकि 84,000 स्तूप बनवाना it's a very tough thing है ना, और उसमें भी सब में बुद्ध की अस्थियां नहीं होगी। तो कुछ कुछ स्तूप कैसे थे, शारीरिक स्तूप बने, मतलब जहाँ पे अस्थियां थी, कुछ कुछ वोटिव बने या सिंबॉलिक स्तूप बने। सिंबॉलिक समझ में आता है, मतलब सिंबल के रूप में बनाए गए, उसका कोई डायरेक्टली सिग्निफिकेंस बुद्ध की अस्थियों के साथ नहीं जुड़ा हुआ था सर, ठीक है। तो होता क्या है कि by the second century BC, by the second century BC a number of stupas were built including those at Bharhut, Sanchi and Sarnath. अब देखिए ये तीनों की तीनों जगह ऐसी है जहां पे प्रारंभिक रूप से स्तूप नहीं बने थे। आपको पूछेगा कि which of the following places, एक क्वेश्चन आपको पूछेगा सर, ठीक है ना, आपको डायरेक्टली पूछ देगा, आप लिखना है तो लिख दीजिए कि which of the following, which of the following places, following places does not consist or did not consist of, does not consist of, which of the following places uh, of stupa, which of the following places of stupa, which of the following places of stupa uh, are not part of, is or are, is or are not part of, uh, is or are not part of the early stupa traditions. समझ में आ रहा है, the early stupa tradition, समझे कि नहीं समझे। और उसमें फिर आपको एक जगह देगा रामग्राम, समझे कि नहीं समझे, तो they will highlight a place called as Ramagrama. दूसरी आपको दे देगा कपिला वस्तु, कपिला वस्तु। तीसरी आपको जगह देगा सांची, समझे कि नहीं समझे। चौथी जगह देगा आपको पावा। पांचवी जगह देगा भरहौत, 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 है ना। और आपको इसमें से बोलेगा select, select correct codes, correct codes, समझ में आया कि नहीं है आपको? और इनमें से आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी कौन सी जगह में आ, कौन सी कौन सी जगह इनमें से नहीं है जहाँ पे स्तूप नहीं बने थे प्रारंभिक सर, है ना। तो आपको बोल देगा one two three four option number A के अंदर, ऑप्शन नंबर बी के अंदर आपको डाल देगा से फॉर एग्जांपल टू थ्री फोर, समझे कि नहीं समझे। ऑप्शन नंबर सी के अंदर आपको डाल देगा थ्री एंड फाइव, और ऑप्शन नंबर डी के अंदर आपको डाल सकता है one two one two and four, one two and four, समझे कि नहीं समझे, है ना। आपको प्रश्न समझ में आ गया होगा होपफुली। आपको पूछा क्या गया है कि which of the following places is और are not part of the early stupa tradition, मतलब प्रारंभिक स्तूप जो बने थे उनमें से नहीं था सर, है ना, are not the part of, है ना। आपको ये याद रखना है, you are suppose to remember कि which of the following places are not the part of this, है ना। और इसमें चार बोला गया, रामग्राम, कपिलावस्तु, सांची, पावा एंड भरहौत, है ना। अब इनमें से आपको करेक्ट ढूंढना है सर, है ना, नॉट है, नॉट है, प्रश्न को पढ़ लीजिएगा। अब क्या रामग्राम अर्ली स्तूपा ट्रेडिशन का पार्ट था कि नहीं था? तो मैं कहूंगा कि yes, Ramagram was part of the early stupa traditions, ये पहले आठ स्तूप बने उनमें से एक था। कपिलावस्तु था कि नहीं था? यस, कपिलावस्तु भी था सर, ठीक है। सांची था? No, Sanchi was not the part, है ना, क्योंकि ये तो अशोक ने बनाया था सर, है ना, ये तो अशोक के समय पे बनता है। पावा था कि नहीं था? यस, पावा हुआ करता था। भरहौत आप देखोगे तो हम कहेंगे नो, क्योंकि ये भी अशोक के समय पे, और उसके बाद आप देखोगे अग्निमित्र के समय पे बनता है सर, है ना। अग्निमित्र शुंग जो अशोक के बाद शुंग वंश की डायनेस्टी आई उसके द्वारा बनाया है सर, ठीक है। तो आप पकड़ने की कोशिश करोगे तो इसमें से आपको एलिमिनेट करना पड़ेगा सर, ठीक है ना, समझे कि नहीं समझे। तो आपका वन वाला गलत आ रहा है, जहां जहां वन आता है उसको निकाल दीजिए सर, है ना। तो ये वन वाला ऑप्शन है, इसको निकाल दीजिए। यहाँ पे भी वन वाला ऑप्शन है, उसको निकाल दीजिए सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। फिर आपको यहाँ पे देखोगे तो कपिलावस्तु आता है टू वाला, ये भी गलत है, जहां टू वाला आता है इसको भी निकाल दीजिए सर, समझे कि नहीं समझे। फिर आता है three and five, three and five वाला एक ही ऑप्शन बचता है, तो इसका आंसर क्या होगा, सांची एंड भरहौत, है ना, क्योंकि they are not part of the early stupa traditions. Both Sanchi and Bharhut, याद रखेगा, both Sanchi and Bharhut they were part of the later stupa traditions. Later stupa tradition का मतलब कि ये बाद के समय के अंदर बने थे, ये बुद्ध के समकालीन समय पे या बुद्ध के मृत्यु के बाद नहीं बने थे। They were not built after the death of Buddha sir, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो आपको एटलीस्ट <coughs> इतना पॉइंट क्लियर होना चाहिए कि क्या कंडीशन हुआ करती थी और किस तरह से ये जो स्तूप ट्रेडिशंस की बातें हो रही है उसके अंदर से प्रश्न आएंगे। तो इसका राइट आंसर सी होगा, option number C will be the right option. ऐसे क्वेश्चंस आपको आने की शक्यता है और स्तूप की फिलॉसफी की आपको पूछा जा सकता है। स्तूप की फिलॉसफी की कहानी क्या है उसके ऊपर अब थोड़ी बहुत बात करते हैं सर, है ना। What is the philosophy of the stupa और स्तूप के पीछे की जो पूरी की पूरी बेसिस है उसको कैसे हाईलाइट किया गया है। अब देखिए Buddhism में बहुत सारी किताबें हैं पाली लिटरेचर के अंदर से, ठीक है। और पाली लिटरेचर के अंदर अगर आपको पता चल जानकारी होगी तो मैंने आपको पिछले क्लासेस के अंदर बताया था कि तीन किताब मिलती है मुख्य, विनय पिताक, सुत्त पिताक और अभिधम्म पिताक सर, है ना। मैंने यहाँ पिताक लिख दिया है, ठीक है। The third book is known as Abhidhamma Pitaka. कौन सी किताब है? अभिधम्म पिताक, है ना। तो बेसिकली ये मैंने बताया था कि ये जो स्तूप बन रहा है, all this stupa creation has been done, उसके पीछे बुद्ध और आनंद की एक वार्ता है सर, है ना। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि स्तूप बनने के पीछे का जो कारण है उसमें बुद्ध ने आनंद को एक ऑर्डर दिया था या इनके बीच में एक डिस्कशन हुआ था जब बेसिकली बुद्ध का आखिर का समय चल रहा था, क्योंकि बेसिकली दो ही शिष्य थे जो बुद्ध के आखिर के समय में उनके साथ थे। तो सुभद्रा करके उनके एक शिष्य मिलेंगे और दूसरे आनंद थे। आनंद उनके कजिन थे और बुद्ध जब पहली बार कपिलावस्तु गए थे आफ्टर गेटिंग एनलाइटनमेंट, तो आनंद उनके साथ जुड़ गए थे उनके संघ के अंदर, क्योंकि Anand was so much motivated by his discussion and thoughts. तो आनंद को लग रहा था कि यही रंग और यही पाथ हमारे लिए ठीक रहेगा सर, ठीक है। तो अब कहानी क्या चलती है, what does the story goes, है ना। The story goes on to say that Buddha और आनंद के बीच में चर्चा हुई और ये चर्चा के रूप में ही फिर स्तूप क्रिएशन की शुरुआत हुई। अब ये जो चर्चा है ये कहाँ पे लिखी गई है, इन विच लिटरेचर, समझ में आ रहा है आपको? एक प्रश्न यहाँ से आ जाएगा कि बुद्ध ने आनंद को ये बताया कि बेटा मेरे गुजरने के बाद स्तूप बना दीजिएगा, after my death please try to make the stupa where it is been written down. हाँ, ये क्वेश्चन बन सकता है आपको सर, ठीक है। तो याद रखेगा कि यहाँ पे जो बुद्धिस्ट लिटरेचर है ना, बुद्धिस्ट लिटरेचर में तीन किताबें हैं, विनय पिताक, सुत्त पिताक एंड अभिधम्म पिताक। उसमें सुत्त पिताक के अंतर्गत आप देखोगे तो बुद्ध के टीचिंग्स आते हैं sir, all this teachings are part of the Sutta Pitaka, right sir. तो ये जो टीचिंग्स है ना, इसमें एक किताब है जिसका नाम है महापरिनिर्वाण सूत्र। क्या नाम है? महापरिनिर्वाण सूत्र। महापरिनिर्वाण का मतलब क्या होता है? मृत्यु होता है सर, समझे कि नहीं समझे? तो the name of the book is known as Mahaparinirvana Sutra, which is part of the Sutta Pitaka. Sutta Pitaka में बहुत सारी किताबें हैं, मतलब कोई एक बुक नहीं है। सुत्त पिताक आप कभी पढ़ोगे, आप मेरे प्लस कोर्सेज के ऊपर आएगा, मैं आपको पूरी हायरार्की बताऊंगा कि Sutta Pitaka is one such book which consist of multiple number of books, मतलब इसके अंदर से इतनी सारी किताबें हैं कि आप थक जाओगे। तो ये जितनी भी किताबें हैं ना महापरिनिर्वाण सूत्र, उनमें से ही पार्ट है सुत्त पिताक का। उसमें इन दोनों के बीच में चर्चा हो रही है सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो why the stupas were built, what was the rationale behind the making of the stupa sir, समझ में आ रहा है? What was the rationale behind the making of the stupa? स्तूप क्यों बने हैं, उसके पीछे का कारण क्या है, वो यहाँ पे बोला गया है।
This is an excerpt from the Mahaparinirvana Sutra और सुत्त, पाली में सूत्र या पाली में सुत्त होता है, संस्कृत में सूत्र बनता है, र ऐड होता है ना सर इसके लिए। एज बुद्धा ले डाइंग, बुद्ध अपने जीवन में आखिर के समय पे थे, कहाँ पे थे? कुशीनगर में हुआ करते थे, याद रखेगा, वही जगह वहां पे स्तूप भी बनता है, कुशीनगर में लेटर ऑन स्तूप बनेगा। ये इसको कुशीनार भी कहते हैं। In many of the books it is written as Kushinara. Kushinara and Kushinagar both are same only, okay, चिंता मत करेगा। Buddha lay dying, Anand ask me, Anand ने आ, उनको पूछा, what are we to do Lord with the remains of Tathagata. समझ में आ रहा है कि प्रभु आपकी अस्थियों के साथ हम क्या करेंगे। और बुद्ध के लिए एक शब्द यूज किया गया है तथागत, ये याद रखिए सर। अब बुद्ध है ना बहुत सारे नाम से पहचाने गए हैं। When we see the story of Buddha, जब हम लोग बेसिकली बुद्ध की स्टोरी के लिए जानते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि बुद्ध के लिए अलग अलग नाम आपको दिखेंगे sir. Getting my point और नॉट, है ना। तो बेसिकली we see that एक शब्द आपको यहाँ से दिखता रहेगा तथागत के रूप में हम लोग पहचानते हैं। बुद्ध के लिए in the Buddhist literature, in the Buddhist history we find multiple names. जैसे एक नाम आपको दिखेगा शाक्य मुनि। शाक्य मुनि क्यों? क्योंकि he belong to the Shakya dynasty. कभी कभी आपको दिखेगा शाक्य सिन्हा या शाक्य सिंह। शाक्य सिंह का मतलब ये शाक्यों का शेर है, is the lion of the Shakyas, okay. वैसे ही आप देखोगे तो बुद्ध के लिए एक और टाइटल हमको मिलता है Tathagata Shakya Muni, Shakya Naresh. So you will find a word called as Shakya Naresh as well sir, ठीक है। यहाँ पे इनफैक्ट बोला गया है कि एक टाइटल मिलता है तथागत का सर, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए तथागत का मतलब क्या है सर, है ना, कि एक ऐसा व्यक्ति जो मूलतः से एनलाइटनमेंट प्राप्ति के बाद आगे चला गया है, एक ऐसा व्यक्ति who has achieved enlightenment, who has gone beyond the worldly life, तो उसके लिए ये शब्द तथागत बोला, क्योंकि बोधि बन गए थे ना बुद्ध, बुद्ध तो निर्वाण प्राप्ति कर दिए थे, तो आफ्टर अचीविंग निर्वाण प्राप्ति तो he was becoming Bodhi, enlightenment, बहुत ज्ञानी बन गए थे। तो एक व्यक्ति जो संसार से दूर चला गया, संसार से शारीरिक भी दूर चला गया है समझिए, और वो मानसिक रूप से भी दूर चला गया है, मतलब आप फिजिकली भी हो सोच सकते हो, और मैं कहूँगा मेंटली तो हो ही जाएगा इसी के अंदर से, क्योंकि मेंटल भी इसी का ही पार्ट होगा। और इसके अंदर हम लोग लिख सकते हैं कि even after achieving some kind of soul, जो आप, जो आपकी लिबरेशन है, जो मोक्ष की बात की गई है, वो भी इसी का ही पार्ट बन जाएगा सर, ठीक है। तो आनंद ने कुशीनगर के अंदर जब बुद्ध अपने आखिर के जीवन में थे तो उनको पूछा कि what are we do to Lord sir, है ना, with the remains of Tathagata. वो तथागत हम आपकी अस्थियों के साथ क्या करें, आपका शरीर के साथ क्या करें, आपके मृत्यु के बाद क्या होगा सर, ठीक है। Then the Buddha replied, Buddha ने उनको जवाब दिया। बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन है ना सर।
अच्छा, बहुत इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ। अच्छा, आपको ये सवाल नहीं होता कि आ, सर ये जो पैराग्राफ है ये अंग्रेजी में किसने अनुवादन किया सर, है ना, who actually translated this in English, है ना। तो आपको एक इंडोलॉजिस्ट दिखेंगे, Max Muller. Max Muller was one of the earliest ones जिसने बहुत सारी Buddhism की किताबों को स्टडी किया। एक्चुअली उसने वैदिक रिलीजन को भी स्टडी किया था और वो आर्यन इन्वेजन की एक हम्बक थियरी को प्रमोट करता है। आपको पता होगा कि आर्य आए थे, इन्वेजन हुआ था, ये वो सर, ठीक है। बट उसका कंट्रीब्यूशन Buddhism के लिए थोड़ा ठीक है क्योंकि उसने Buddhism को काफ़ी एप्टली डिस्क्राइब किया और पाली साहित्य की जो जितनी भी कथाएं थी, पाली लिटरेचर में जो भी स्टोरी लिखी गई थी, वो सबको अंग्रेजी में अनुवादन किया और फिर उसी के बेसिस के ऊपर और फर्दर किताबें लिखी गई। खैर आज की तारीख में भी उसके ऊपर रिसर्च हो रहा है। एक संस्था है बोरी, वो भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूशन, बोरी आर जी भंडारकर करके एक बहुत ही स्टॉलवर्ट नेशनलिस्ट लीडर थे जो सोशल रिफॉर्म्स में भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूट करते हैं। तो he wanted to highlight the Indian case of history in a Indian way. वो भारत के इतिहास को भारतीय रूप से देखना चाहते थे, ना कि अंग्रेज़ों के व्यू से, है ना। तो फिर म्यूलर ने ठीक काम किया, इसमें तो ठीक काम किया था म्यूलर की ये सब बातें हैं अंग्रेजी के अंदर सर, है ना। तो Buddha replied, hinder not yourself Ananda by honouring the remains of Tathagata sir, है ना। समझे कि नहीं समझे? Be zealous, be intent on your own good. क्या बता रहा है सर, है ना, कि हिंडर not your self, आप अपने आप को इस तरह से रोकिए मत सर, समझे कि नहीं समझे? Getting my point. So what actually Buddha is highlighting to Anand, Buddha basically Anand को बता रहे हैं कि आप इनफैक्ट है ना वस्तुओं को कॉम्प्लिकेट मत करिएगा सर, समझे कि नहीं समझे? हिंडर का मतलब क्या है कि आप कुछ ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट मत करिएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि आप मेरी अस्थियों के साथ कॉम्प्लेक्सिटी क्रिएट करवाए। आप देखिए कितने ज्ञानी थे, उनको पता था कि मेरे मृत्यु के बाद something wrong will take place, people might be fighting, people might be giving some different interpretations, है ना, कि ये करना है वो करना है। इनफैक्ट उनके मृत्यु के बाद लड़ाई भी हो जाती है। मैं आपको कल बताऊंगा कि आ, ये जो सात गण संगत है ना, कपिला वस्तु था, मतलब शाक्य वंश था, रामग्राम था, लिच्छावीस थे, अजातशत्रु खुद आ गया बीच में, राजगीर से सेना लेके गया और बोले महाराज की अस्थि हम रखेंगे, समझे कि नहीं समझे? तो जो व्यक्ति ने पूरी जिंदगी अहिंसा का पाठ पढ़ा है, उनके मृत्यु के बाद उनके शिष्यों के द्वारा और उनके जो फॉलोअर्स थे, मतलब उनके जो डिसाइपल्स थे, उनके द्वारा लड़ाई हो जाती है कि उनकी अस्थियों को कौन रखेगा सर। आप समझने की कोशिश करिए, बुद्ध के साथ तो जीवन के बाद तो कुछ अलग ही कहानी आपको मिलेगी। सो, होता क्या है सर, ठीक है, यहाँ क्या बोल रहे हैं Buddha? Buddha replied, hinder not yourself Anand by honouring the remains of Tathagata. आप अपने आप को तकलीफ में मत मुकिए कि मेरी अस्थियों को आप ऑनर करोगे। क्या कहते हैं कि be zealous, be intent on your own good. आप जो कार्य कर रहे हो सर, आप जो कार्य कर रहे हो वही करते रहिए। मुझे यहाँ पे मेरी अस्थियों को इनफैक्ट है ना कॉम्प्लिकेट करने की मत कोशिश करिएगा, उसको लेके एक संघर्ष होगा, कोई बोलेगा कि ये करो वो करो फला करो सर, ठीक है। तो whatever work you are doing sir, है ना, whatever work you are doing उसके अंदर आप करते रहे, intent on your own good, आप अपने लिए कार्य करते रहे। क्यों? क्योंकि बुद्ध ने हर एक इंसान को एक चीज़ बताई थी, बुद्ध ने हर एक इंसान को एक चीज़ समझाई थी। क्या बताया था? उनको बताया था कि आप अपने कर्तव्य का पालन करिए, you follow your own dhamma, duties का फॉलो करिए, to uplift yourself from the oblivion. समझे कि नहीं समझे? बुद्ध कहते हैं कि every person can become Bodhi. अपने जीवन के आखिर के समय पे भी वो आनंद को यही दिशा दिखा रहे थे, वो यही बता रहे थे कि आप अपने कार्य के ऊपर ध्यान रखिएगा रेदर देन मेरी अस्थियों को लेके आप चिंता कर रहे हो सर, मेरे लिरिक्स को लेके चिंता कर रहे हो। देखिए कितने ज्ञानी है सर, है ना। बोधि ऐसे ही बनता है, इंसान को पता है कि उसके, उनके मृत्यु के बाद क्या होने वाला है। He was actually indirectly aware कि कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज क्रिएट होगी। इसके लिए कहते हैं कि hinder not yourself Anand by honouring the remains of Tathagata. मुझे ऑनर करके क्या मिलेगा, मैं तो मट्टी में मिल जाऊंगा, पंच तत्व में चला जाऊंगा। खैर Buddhism पंच तत्व में सीधा नहीं मानता है, पर क्रीमेशन के बाद तो वही होगा ultimately. Be zealous, be intent on your own good, अपने ऊपर काम करिए, अपने जीवन के ऊपर काम करिए, है ना, वो ज्यादा ठीक रहेगा सर, है ना। उसके बाद आनंद माने नहीं, आनंद कहते हैं कि महाराज ऐसे थोड़ी चलेगा, आप हमारे प्रभु हो, आप हमारे संत हो, आप महात्मा हो, हाँ तुम ही हो माता चो पिता तुम ही हो, तुम ही हो बंधु चो सखा तुम ही हो सर। वही बात है ना sir. Buddha was a teacher, Buddha was a father, Buddha was a lord, Buddha was every everything to everyone. उनकी उतनी फॉलोइंग थी, उनके शिष्य, उनके संघ के अंदर मानने वाले लोग थे, they could not accept कि how can Buddha give this kind of things. And Buddha at that time वो विहार में थे, he was travelling from one place to other place, and because he was in Vihar, uh, the situation was such that uh, not much people could join in his last moment. Anand कहते हैं कि नहीं महाराज, we can not leave you like this, है ना, आपके मृत्यु के बाद हमें आपके लिए कुछ तो करना पड़ेगा ना, we need to do something for you, this is not practically possible कि आप हमको बोल देते हो कि कुछ मत करो, है ना, ऑनर मत करो, ये वो। तो आनंद ने बुद्ध के ऊपर बहुत प्रेशर डाला। जनरली होता क्या है कि जितनी भी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं इतिहास में, जितने भी महान लोग हो गए हैं, वो हमेशा एक चीज़ आपको दिखाते हैं, वो है हम लोग कहेंगे कि humbleness, they are very down to earth person, है ना। बुद्ध नेवर क्लेम्ड कि he was a god, Buddha never said in his discussions कि मैं भगवान हूँ या मैं किसी का अवतार हूँ, इनकारनेशन हूँ, he never said that. Humility and humbleness were part and parcel of their characters, है ना। आपको एथिक्स के अंदर जीएस पेपर फोर में एक टॉपिक आता है, वो है the role of the Indian thinkers and philosophers and how they guided the Indian ethics, वो भारतीय एथिक्स में कैसे हमको मदद करते हैं। तो जब आप इन सब पॉइंट्स को देखते हो ना, तो आपको देखना पड़ता है कि भारत के इतिहास में ऐसे बहुत से लोग आपको दिखेंगे उन लोगों की जब इतिहास के अंदर हम लोग उनका चाल चरित्र देखते हैं, when we see the foundation and when we see their character, we come to know कि यार ये वो लोग थे uh, जो इनफैक्ट बहुत ही हम्बलनेस के साथ और ह्यूमिलिटी के साथ दर्शा रहे हैं सर, है ना। तो आप देखिए बुद्ध के टीचिंग्स में आपको एक चीज़ दिखेगी, वो है बी हम्बल, है ना, वेर एवर you are, है ना। आप लाइफ में सबसे ऊपर के ऊपर हो या सबसे नीचे की कंडीशन में हो, ह्यूमिलिटी इनफैक्ट आपके अंदर होनी चाहिए। आप हमेशा जितने हम्बल रहोगे ना, ग्रेसफुल रहोगे अपने सबॉर्डिनेट्स के प्रति, अपने सीनियर्स के प्रति, उतना ही आपका मान सम्मान विवेक वो सब आप अचीव करोगे। मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, ये बुद्ध के टीचिंग से हमको सीखता है। और ये हर एक चीज़ों के अंदर, भारतीय इतिहास में जितनी भी घटनाएं हैं, जितनी ऐतिहासिक गाथा है, सबके अंदर आपको एक चीज़ दिखे, और अहंकार आपको ले डुबा देता है। बुद्ध कहते हैं ना कि ego is one such thing जो आदमी को डुबाता है, क्योंकि ईगो, इग्नोरेंस, यही चीज़ आपको डुबा देती है ना। ये तो नेगेटिविटी है बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर सर। तो इसके लिए इतने महान ज्ञानी व्यक्ति अपने मृत्यु का समय है, महापरिनिर्वाण का समय है, निर्वाण तो हो चुका था, ये हैड अचीव एनलाइटनमेंट, वो तो गया के अंदर हो गया उनको 35 साल की उम्र में। पर जब मृत्यु था तो बोला गया कि क्या किया जाए। आनंद ने उनको प्रेशराइज किया। आनंद कहते हैं कि नहीं महाराज, हमको आपके लिए कुछ करना पड़ेगा, we need to do something for you, we can not leave you like this. आपकी अस्थि, आपकी लेगेसी, आपका, आपका इतिहास, आपके टीचिंग्स, आपके विचार, हम क्या करेंगे, what will do, हम आपके बिना अधूरे रह जाएंगे, हमें कोई दिशा दिखाना वाला तो चाहिए। We need someone who can show us the direction of life, we need someone who can actually show कि what is the true meaning of life. आप भले नहीं हो बट आपकी प्रेजेंस हमको फील करनी है। तो जब आनंद ने बुद्ध को बहुत प्रेस किया, प्रेस करने का मतलब है कि उनके ऊपर प्रेशराइज किया कि बुद्ध बताइए, आप बताइए, तथागत क्या किया जाए, हम आपके लिए क्या करें महाराज। तो बुद्ध कहते हैं कि at the four cross roads they should erect a thupa. दिख रहा है आपको, मैंने आपको सबसे पहले जब क्लास शुरू किया तो मैंने एक शब्द का मेंशन किया गया था थुप्पा का, ठीक है, याद आया कि नहीं आया? Thupa which is a Pali word for stupa, Pali में उसको थुप्पा कहते हैं, संस्कृत में उसको स्तूप कहते हैं। याद रखिएगा जब मैंने इसको शुरुआत की, और ये मृत्यु को दर्शाता है क्योंकि बुद्ध के मृत्यु के बाद ही ये सब कुछ बना था सर। सो, यहाँ पे आनंद क्या कह रहे हैं, बुद्ध को प्रेशराइज कर रहे हैं। आनंद के सामने बुद्ध ने जवाब दिया कि at the four cross road they should erect a thupa, the Pali word for stupa, to the Tathagata. समझ में आया कि नहीं? अब देखिए बुद्ध बहुत स्मार्ट थे।
बुद्ध ने क्या कहा कि ऐसी जगह पे स्तूप बनाओ जहां रास्तों का इंटरसेक्शन हो रहा है। समझ में आ रहा है? बुद्ध बहुत स्मार्ट थे, ही न्यू that कि एक रास्ता यहाँ जा रहा है, एक रास्ता यहाँ जा रहा है, सब समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक रास्ता यूं जा रहा है, एक रास्ता यूं जा रहा है, एक रास्ता यूं जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, और एक रास्ता यूं जा रहा है। बुद्ध कह रहे हैं कि यहाँ पे मेरी अस्थियाँ रख देना बीच में, please keep my relics over here, और यहाँ पे स्तूप बना दीजिएगा, यहाँ पे स्तूप बना दीजिएगा। दो फायदे होंगे। All those persons who are traveling in this direction, either they are going north, either they are going south, either they are going west, either they are going east. They will eventually pass through this circle or island. इसे आजकल हम लोग ट्रैफिक सर्कल के रूप में पहचानते हैं, समझे कि नहीं? This was a period of fifth century, 483 BC का पीरियड था जब उनका मृत्यु हुआ था, कुशीनगर में मृत्यु हुआ था। This was the period when North India was going through second urbanization. अगर आपको ना पता हो तो उत्तर भारत में दूसरी शहरी क्रांति की शुरुआत हुई थी, नगरीकरण की शुरुआत हुई थी। Trade and commerce was getting developed. Bharat में व्यापार और वाणिज्य का बहुत विकास हो रहा था। And we see that there was movement of people across the places. Bharat के अंदर, भारत के बाहर लोग बड़ी मात्रा में अलग-अलग जगह पे ट्रैवल कर रहे थे। बुद्ध चाहते तो ये जो स्तूप है वो कहीं और बनवा देते, वो कहते कि ऐसी जगह पे बनवाओ, कोने के अंदर, जंगलों के अंदर। बुद्ध चाहते थे कि ऐसी जगह पे बनवाओ जहां पे आते जाते कोई भी लोग मेरे ये स्तूप को देखे, और जब भी ये स्तूप को देखेंगे तो eventually what will happen, my teachings will be alive. मेरे विचार, मैं जो कहना चाहता था, इवन मृत्यु के बाद भी जिंदा रहेगा। एक चीज याद रखेगा, व्यक्ति मर जाता है, विचार नहीं मरते। विचारों को कैद करना पड़ता है। A person passes away but the ideology survives. Ideology रहती है, ये दुनिया के इतिहास में सब जगह पे आपको देखने को मिलेगा। Only thing that requires is that you need to have proper structure and institutionalization. Buddha के टीचिंग्स तीन जगह के ऊपर से आप देखने की कोशिश करोगे, मैं कहूँगा कि काइंड ऑफ हम कह सकते हैं कि अमर हो गए sir. They became actually I can say immortal. वो कभी भी आप देखोगे खत्म नहीं हुए। कैसे? बुद्ध के टीचिंग्स को एक तो संघ के द्वारा स्प्रेड करवाया गया। Sangha played a very important role in spreading. तो इवन आफ्टर इस बुद्धा's डेथ संघ ने स्प्रेड किया। दूसरा देखोगे तो इसी के बाद आपको पता चलता है पाली लिटरेचर का कंपाइलेशन हुआ।
और पाली लिटरेचर के अंतर्गत जो फर्स्ट काउंसिल होती है, कहाँ पे होती है? First council took place at Rajgir. और राजगीर के अंतर्गत इनफैक्ट अजातशत्रु करके जो राजा था उसने दो किताबें कंपाइल करवाई सर, विनय पिताक एंड सुत्त पिताक। याद आया? ये दोनों की दोनों किताबों के अंदर इनफैक्ट बुद्ध के टीचिंग्स को ऐड किया गया। उसमें सुत्त पिताक में तो पूरी की पूरी टीचिंग्स ही थी सर। और तीसरा architecture के अंतर्गत we find जो स्तूप क्रिएशन हुआ, इस स्तूप क्रिएशन ने बुद्ध को अमर कर दिया। क्यों अमर कर दिया पता है, समझे? क्योंकि जो भी बंदा आता था जाता था, पहले आठ जगहें बनती हैं, इनिशियली एट प्लेसेस हुए, और उसके बाद आप देखोगे तो you will find thousands and thousands of places, more than eight thousand places can be seen आज की तारीख के अंदर जहाँ पे आपको स्तूप मिलेंगे। अब सब जगह पे बुद्ध की अस्थियाँ नहीं थी, सब जगह पे बुद्ध की अस्थियाँ नहीं थी। Not every places had the remains of Buddha, याद रखेगा। ये जगह पे देखोगे आपको यहाँ पे भी स्तूप मिलता है, नागार्जुन कोंडा में भी मिलेगा, अमरावती में भी मिलेगा। पर बुद्ध ने एक सिस्टम चालू करवाई थी, इंस्टीट्यूशनलाइजेशन करवाया था। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? उन्होंने क्या किया था, इंस्टीट्यूशनलाइजेशन करवाया था। बोले कुछ जगह के ऊपर उनको भी पता था कि मेरी अस्थियों के आधारित स्तूप बनेंगे। In some places the stupa creation will be based on my relics. सब जगह पे तो मेरी अस्थियाँ पहुंचेगी नहीं, तो राजा उसको कॉपी करेंगे। तो यहाँ जो साउथ इंडिया के अंदर स्तूप बने ना भाई साहब, नागार्जुन कोंडा में, अमरावती के अंदर, अशोक ने सांची में बनवाया, ये जितने भी स्तूप बन रहे हैं वहाँ पे एक्चुअली देखोगे तो उनके अस्थियाँ वाले स्तूप नहीं बने थे। बट यहाँ पे जब स्तूप बना ना, when the stupa was created over a period of time in this region, this created a mark of Buddhism. यहाँ पे Buddhism का एक बहुत बड़ा मार्क उभर के आया, और एक ऐसा मार्क जिसके कारण Buddhism आज की तारीख में भी रेलेवेंट रहा। सर समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आप आप समझने की कोशिश करिए Buddhism को और बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस को, आपको चीज़ें समझ में आ जानी चाहिए कि इनफैक्ट ये जो स्तूप ट्रेडिशन था, ये स्तूप ट्रेडिशंस के अंतर्गत बुद्ध ने कहा कि भाई आप ऐसे करिए, और बुद्ध ने रीत रिवाज भी शुरू करवाए। बुद्ध क्या कहते हैं? बुद्ध कहते हैं कि and whosoever shall place the garlands और परफ्यूम और make a situation salutation there और become in its presence of calm of heart, that shall long be to them a profit and joy. Buddha क्या कहते हैं कि कोई भी व्यक्ति यहाँ पे इनफैक्ट है ना हार माला फूल माला रखेगा, फूल माला समझ में आता है सर, ठीक है, आते हैं फूल चढ़ाते हैं, है ना, और परफ्यूम अगरबत्ती या कुछ भी आपने रख दिया, सेंट रख दिया, और make a salutation over there. Salutation मतलब ये वाली नहीं, पर उस टाइम पे यूं सैल्यूटेशन होती थी, है ना, हाथ जोड़ के नमन करते थे। और become in its presence calm of heart, कोई भी व्यक्ति यहाँ पे आएगा वो शांत है, शांत मन से बैठा हुआ है। That shall long be to them for profit and joy. ऐसा कोई भी व्यक्ति जो यहाँ पे आएगा, स्तूपों के आजू बाजू में नमन करेगा, क्या कह रहे हैं कि नमन करेगा, फूल चढ़ाएगा, गोल गोल प्रदक्षिणा करेगा, वो हमेशा सुखी रहेगा, वो कभी दुखी नहीं रहेगा सर। इससे क्या पता चल रहा है, प्रैक्टिसेस शुरू हो रही है, और एक ऐसी प्रैक्टिसेस शुरू हो रही है जहां बुद्ध चाहते थे कि लोग उनको आके स्तूप में आके खाली फॉलो करें सर। प्रदक्षिणा शुरू होती है, बुद्धम शरणम गच्छामि, संगम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि। सर गोल चक्कर घुमा दिया सर हमने, गोल चक्कर घुमा दिया हमने। I actually went round the clock just to complete the pradakshina of Buddhism. ना समझ में आए तो पोगो देखेगा भाई साहब। ये प्रैक्टिसेस से एक कोड ऑफ कंडक्ट डेवलप हुआ और इससे लोगों को एक इंस्टीट्यूशनलाइजेशन एस्पेक्ट मिला, और ये जो इंस्टीट्यूशनलाइजेशन का एस्पेक्ट मिला उसके कारण स्तूप की साइज पहले छोटी हुआ करती थी। Initially the size of the stupa was like this, छोटा सा एक स्तूप था, यहाँ पे बुद्ध की अस्थियाँ पड़ी रहती थी। किसी ने कहा कि ये बहुत छोटा है, इसको बड़ा करते हैं, तो over a period of time इसको एक प्लेटफॉर्म बनाया गया, प्लेटफॉर्म के ऊपर स्तूप को बनाया जाता है, अंदर बुद्ध की अस्थियाँ रखी गई। किसी ने कहा कि नहीं इसे और बड़ा करते हैं, बोले क्या करेंगे, प्लेटफॉर्म के आजू बाजू में प्रदक्षिणा मार्ग रखेंगे ऊपर घूमने के लिए गोल गोल, फिर उसके आजू बाजू में एक हर्मिका बनाया, फिर उसके ऊपर तीन छत्र बन दिए गए, अस्थियाँ यहाँ पे डाल दी गई सर, और यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म के ऊपर चढ़ने के लिए सीढ़ी बनाई जाती है। फिर चौथा बंदा आया, वो कहता है कि यार इसमें और एक्सपांशन करना है, क्या करना है कि ये स्तूप के आजू बाजू में एक बाउंड्री वॉल बनाते हैं, let us make a boundary wall, समझे कि नहीं समझे। और इसके चार दरवाजे करेंगे, एक गेट यहाँ पे करेंगे, एक गेट यहाँ पे करेंगे, एक गेट यहाँ पे करेंगे और एक गेट यहाँ पे करेंगे सर, जिसे कहा गया तोरण। डेकोरेशन होने की शुरुआत हुई। और कहाँ बुद्ध ने सोचा था कि आप एक छोटा सा माउंड बनवाइएगा, आप एक छोटा सा माउंड बनवाइएगा, टिल्ला बनवाइएगा, वो टिल्ले से बनते बनते आप देखोगे तो इतना बड़ा मॉन्यूमेंट क्रिएट हो गया, सीढ़ी बन गई, बाउंड्री वॉल बन गई, तोरण गेटवे बन गया, और जो छोटा सा एक माउंड, माटी का ढेर जहाँ पे अस्थियाँ रखी गई थी, एक प्लेस ऑफ वर्शिप के रूप में उभर के आ गया। समझ में आया कि नहीं आया? तो देखिए ये जो प्लेस ऑफ वर्शिप के रूप में स्तूप का डेवलपमेंट हुआ, this became very important part of Buddhism. और इसमें बुद्ध के जीवन के साथ जो भी बातें थी, जो भी वार्ताएं थी, जो भी कथा थी, वो सब इन्वॉल्व की गई। बुद्धिस्ट आइडियल्स, बुद्धा के जितने भी टीचिंग्स, और साथों साथ देखोगे तो हमको पता चलता है फोक स्टोरीज, बुद्ध के रिलेटेड जितने भी फोक स्टोरीज है, all this were carved out on the stupa. इन सब का कार्विंग स्तूप के ऊपर होने की शुरुआत हो गई। All this were carved out on the stupa. और इसी बेसिस के ऊपर से क्या होता है कि स्तूपों का निर्माण किया गया, डिजाइन बनती है और architecture में एक अलग छाप उभर के आएगी। तो ये थी कहानी स्तूप बिल्डिंग की, ये थी कहानी स्तूप ट्रेडिशंस की। ऐसी और भी कहानी है जिसके ऊपर मैं कल डिस्कस करूंगा और आपको बताने की कोशिश करूंगा कि स्तूप के अंदर बुद्धिस्ट आइडियल्स कहाँ से आए, इनफैक्ट इसका स्ट्रक्चर कैसे डेवलप होता है, इसका फाउंडेशन मैंने अभी आपको बताया कि पहले छोटा स्तूप था, वहाँ से बड़ा हुआ, बड़ा होते होते इतना बड़ा कॉम्प्लेक्स बन गया। फिर बुद्ध के शिष्यों के स्तूप बनेंगे, बुद्ध के तो बन ही गए थे, अब उनके शिष्य, उनके डिसाइपल्स के स्तूप बनेंगे, और फिर खाली सिंबॉलिक जेस्चर में पत्थर को काट काट के पूरे भारत में स्तूप बनेंगे। अंकपल्ली, गुटनपल्ली, पेशावर, स्वात, तक्षशिला, आप देखिए भारत से बाहर, भारत में everywhere you will find the stupa traditions. और ये स्तूप ही थे जो इमीडिएटली बुद्ध के मृत्यु के बाद उनको अमर करते हैं। This were the stupas only who actually immortalized the idea of Buddha's teachings, and Buddha over a period of time was venerated as God. और वहाँ से जब भगवान के रूप में बुद्ध की पूजा अर्चना शुरू हुई तो काफ़ी लोगों ने कहा कि उनकी मूर्तियाँ बननी चाहिए, और वहाँ से ही महायान संप्रदाय बना जिसने बुद्ध को भगवान के रूप में स्वीकारते हुए उनकी मूर्ति बनने की शुरुआत की। और बुद्धिस्ट architecture में स्तूप के बाद अब ह्यूमन इमेजेस बनने की शुरुआत होगी। गांधार, मथुरा, अमरावती आदि इत्यादि जगह के ऊपर बुद्ध को भगवान के रूप में मानते हुए उनकी अलग-अलग चित्रकला और उनकी अलग-अलग मूर्तिकला का विकास हुआ। कैसे होता है, किस तरह से होता है, उन सब पॉइंट्स को आगे के क्लासेस के अंदर डिस्कस करेंगे। कल थोड़ा बहुत स्तूप architecture को आगे पढ़ाते हुए कंक्लूड करूंगा। आज यहाँ पे ही मैं आपके सेशन को ख़त्म करता हूँ। अगर आप हमारे साथ अनअकैडमी के ऊपर जुड़ना चाहते हो तो this is the entry gate to you. Take this subscription now, 10% off मिलेगा by using this code PNLIVE. In fact आप हमारे फ्री क्लासेस में भी ज्वाइन करना चाहोगे जो स्पेशल क्लासेस के रूप में है, उसमें भी PNLIVE code use करिए। आज यहाँ पे ही कंक्लूड करता हूँ। Like, share and subscribe to this platform. I will see you in the next class. Till then keep studying. All the best. जय हिंद and God bless you.